नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक Live Demo बताऊंगा जिसके अंदर मैं बताऊंगा कि आप S B I YONO lite app use कर कर किस तरीके से upi transaction कर सकते हैं, किस तरीके से आप उस किसी भी व्यक्ति को पेमेंट कर पाएंगे। Simple S B I YONO lite आपको इंस्टॉल करके रखना है। अब उसको upi से किस तरीके से पेमेंट होगा, अब हम एक Live Demo देख लेते हैं। आपके सामने YONO Lite app खुली हुई है, तो आपको सबसे ऊपर ऑप्शन दिखेगा upi transfer का, तीसरे नंबर पर। आप शुरू शुरू के जो टैब में देखेंगे तो आपको upi transfer पर क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा मेक पेमेंट। तो मेक पेमेंट में जाके आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप वर्चुअल नंबर डाल दीजिए या अकाउंट डिटेल डाल सकते हैं। आप अगर अकाउंट डिटेल्स डालेंगे तो आप वो चूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर अमाउंट डाल सकते हैं, रीमार्क डाल देंगे आप। फिर अपना रीमार्क डालने के बाद सबमिट की बटन पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट की बटन पे क्लिक करने के बाद आपके पास एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी नंबर आपको एंटर करना है। ओ टी पी नंबर enter करने के बाद सबमिट की बटन पे आप क्लिक कर देंगे। सबमिट की बटन पर क्लिक करने के बाद आपके पास मैसेज आ जाएगा कि आपके रुपए सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो चुके हैं। ये देखिए, ये मैसेज आ गया, रेफरेंस नंबर आ गया। इस रेफरेंस नंबर को आप संभाल के रख सकते हैं। अब ये आपका एक upi transaction सक्सेसफुल हो चुका है। तो इस तरीके से काफ़ी सिंपल है S B I YONO lite से आप अगर upi transfer किसी को करना चाहें तो। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि अब आप भी upi transfer के लिए अपनी YONO Lite app ही यूज़ करेंगे। यह बहुत ही सिंपल और कन्वीनियंट है। प्लीज़ मेरा वीडियो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें। धन्यवाद फ्रेंड्स।